नमस्कार दोस्तों, CKP CITS channel में आपका स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, मैं बात करता हूँ ISRO के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के बारे में बात करते हैं। यहाँ पर तो आपको मैंने तैंतीस बत्तीस नंबर तक के क्वेश्चन करा दिए थे। यहाँ पे सेवेंटी एट्टी वाला ये आपका क्वेश्चन चल रहा है, तो यहाँ पे तैंतीस नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। ये कह रहा है कि तैंतीस नंबर का क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा आयनिक मिश्रण नहीं है? आयनिक मिश्रण नहीं है तो एच सी एल जो होता है आपका आयनिक मिश्रण नहीं होता है। अगला क्वेश्चन हम बात करेंगे, यहाँ पर कह रहा है कि चौंतीस नंबर का क्वेश्चन कि मैं ट्रिक माइक्रोमीटर से नापने के लिए स्लीव पैमाने पर 0.01 मिलीमीटर की न्यूनतम गिनती युक्ति, ये कह रहा है न्यूनतम मतलब 0.01 मिलीमीटर का, यहाँ कह रहा है कि 0.5 मिलीमीटर के छोटे खंड हैं, स्लीव पर 15 बड़े खंड हैं और एक छोटा खंड तथा थिम्बल पर 18 पर समरेखीय, तो मापित मान क्या होगा? यहाँ पर सिंपल बताया है कि मापित मान क्या होगा, तो आप जान सकते हैं कि यहाँ पर 15 मिलीमीटर दिया बड़ा वाला, तो 15 आपका यहीं से हो गया सीधे, मतलब जीरो पॉइंट पंद्रह या पंद्रह दशमलव जीरो जीरो आप ले लो। थिम्बल डिवीजन का मान 15, बड़ा खंड थिम्बल डिवीजन का मान 15 सीधे सीधे हो गया। यहाँ पे लिस्ट काउंट इतना दिया हुआ है जीरो पॉइंट फाइव मिली छोटे खंड का, मतलब बैरल डिवीजन और स्लीव डिवीजन, इस प्रकार से ले लो आप बैरल डिवीजन और स्लीव डिवीजन। स्लीव डिवीजन का मान कितना दिया है, जीरो पॉइंट फाइव दे दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करेंगे कि यहाँ पर पचास फिफ्टी रख लेंगे, ठीक है, पॉइंट फाइव रख लेंगे, ठीक है, जीरो यहाँ पे चलाएगा, ओके, यहाँ पर पॉइंट फाइव रख लेंगे, जीरो एक चलाएगा, एक मिनट, यहाँ पे फाइव हो जाएगा, दशमलव जीरो यहाँ पे चलाएगा, ओके, पचास, आधा एक बटा दो कहे या मतलब पॉइंट फाइव का हो, ठीक है। एक छोटा खंड अठारह पर समरेखीय होता है तो मापित क्या होता है, तो यहाँ पर अठारह पर समरेखीय, तो यहाँ पर वन लिखेंगे और यहाँ पे आठ लिखेंगे, तो यहाँ पे जो वन लिखेंगे यहाँ पे आठ लिखेंगे, तो ये जीरो में से आठ जाएगा तो कितना आ जाएगा, आठ जाएगा तो कितना आ जाएगा, आठ, यहाँ पर एट आ जाएगा और ये पाँच एक कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, दशमलव पंद्रह हो जाएगा। तो ये आंसर आप लगा सकते हैं बी वाला, ठीक है, आपका क्लियर आंसर बी हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या कह रहा है यहाँ पर। अगला चौंतीस नंबर कह रहा है कि material, materials of flat tapping work plates for soft material, soft material के लिए जो है वो कौन सा आ, क्या कह रहा है कि टेपिंग, तो यहाँ पे कास्ट आयरन का हो जाएगा, ठीक है। Material soft flat tapping work the plate है सॉफ्ट मटेरियल, तो ये आपके ए, ए टाइप ए ऑप्शन हो जाएगा, मतलब क्या कहेंगे इसको, कास्ट आयरन कहेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सतह से सतह की मार करने वाली सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल की सफलता परीक्षण करने वाला संगठन, सफलता परीक्षण डीआरडीओ है आपका, सुपरसोनिक मिसाइल का डीआरडीओ है, अभी हाल ही में यह हुआ है, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है यहाँ पर एक द्रव चालित लिफ्ट में हाथ से हाथ सिलेंडर का पिस्टन व्यास टू सेंटीमीटर है और उत्थान सिलेंडर का पिस्टन का व्यास सिक्स सेंटीमीटर है। तो इस द्रव चालित लिफ्ट का यांत्रिक लाभ पूछ रहा है, तो यांत्रिक लाभ यहाँ पर कितना हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी नाइन हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी नाइन हो जाएगा। चलिए आगे बात कर लेते हैं, क्या कह रहा है यहाँ पर सिलेंडर एंड साइनाइडिंग और nitriding are two method of cyaniding और नाइट्राइडिंग की बात करेगा तो ये किसमें होता है, तो केस हार्डनिंग होता है। Carburising, pack carburising, cyaniding, nitriding, ये सारे जो होते हैं आपका केस कार्बोराइजिंग में होता है, ऊपरी सतह को हार्ड करने के लिए किया जाता है। यहाँ पर dog is the faithful animal की बात कर रहे हैं तो ऑप्शन द आपका हो जाएगा, क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पर, सी हो जाएगा, ये ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। द यहाँ पे लगा देंगे, ओके। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है, कह रहा है ऑक्सी एसिटिलीन गैस वेल्डिंग में अधिकतम ज्वाला का तापमान है, अधिकतम ज्वाला का तापमान है ऑक्सी एसिटिलीन, कह रहा है ऑक्सी एसिटिलीन, ऑक्सीजन अधिक रहेगा एसिटिलीन कम रहेगा, तो जब ऑक्सीजन अधिक रहेगा तो एसिटिलीन कम रहेगा, तो वहाँ पे ज्वाला का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर तैंतीस से तैंतीस सौ डिग्री सेल्सियस हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है, तैंतीस सौ डिग्री सेल्सियस। अगला कह रहा है क्वेश्चन कह रहा है कि वे वेधित छिद्र के खुले सिरे पर शंकुकार झिर्री बनाने की प्रक्रिया है। वेधित ऑप्शन नंबर बी हो प्रति निष्पदन काउंटर सिंगिंग वेधित शंकुकार की बात कर रहा है, जब शंकुकार हो जाएगा तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। कह रहा है कि 300 मिलीमीटर लंबाई की एक साथ कार्य वस्तु पर टेपर की लंबाई 200 मिलीमीटर है तो टेपर का बड़ा व्यास 60 मिलीमीटर है और छोटा व्यास 40 मिलीमीटर, तो यह टेपर लेथ पर बनाया जाएगा तथा इस टेपर को बनाने के लिए टेल स्टॉक सेट ओवर है, मतलब क्या कह रहा है टेल स्टॉक 15 मिलीमीटर इसको लगा देंगे, ठीक है। यहाँ टेपर के मिलीमीटर की बात कर रहा है तो आप छोटा सा फार्मूला लगाएंगे और तुरंत आ जाएगा, ठीक है। आंसर ऑप्शन नंबर ए आपका हो जाएगा, ठीक है। अगला बात कर लेते हैं, क्या कह रहा है यहाँ पे, कह रहा है यहाँ पर वर्कशॉप में फर्श से ऊंचाई यानी छत तक भार तक भार उठाने के लिए निम्नलिखित का प्रयोग किया जाता है। छत तक भार उठाने के लिए तो चेन घिरी ब्लॉक का प्रयोग किया जाता है, छत तक भार उठाने के लिए चेन घिरी ब्लॉक का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं, यहाँ पर आ, सिंपल क्वेश्चन है, ये भी आपका 150 मिलीमीटर की ज्या छड़ साइन बार, साइन बार मतलब थर्टी एंगल कोण को उठाने के लिए आवश्यक है सन्निदेश्री प्रमापी स्लिप गेज पै की ऊंचाई होगी कितनी होगी, तो आपका 75 मिलीमीटर होगी। 150 के लिए 75 मिलीमीटर का चयन करते हैं, ठीक है। अगला बात कर लेते हैं, यहाँ पर कह रहा है विभिन्न दिशाओं में ड्रिलिंग के लिए किस किस्म की जिग का प्रयोग किया जा सकता है, तो विभिन्न दिशाओं के तो बॉक्स जिब का, बॉक्स जिब किसी भी दिशा में हम काम कर सकते हैं, ठीक है। अगला यहाँ पर छियालीस नंबर का क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, कह रहा है मशीन शॉप में किसी सुग्राहिता वाले स्पिरिट लेवल का प्रयोग किया जा सकता है। तो जीरो पॉइंट फाइव से लेके एक हज़ार एम एम तक पर एम एम तक, एक वन थाउजेंड एम एम तक हम ले सकते हैं। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल हमारा सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा, सेराडाइजिंग प्रक्रिया में, सेराडाइजिंग प्रक्रिया में धातु पृष्ठ सुरक्षा के लिए किसका लेपन किया जा सकता है? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, जिंक का लेपन किया जा सकता है। किसका लेपन करेंगे? तो जिंक का। तीन अनुपात सात के, ती, तीन संबंध सात के बराबर अनुपात होता है, तो ऑप्शन नंबर बी और तीन तिरिका नौ, सात तिरिका इक्कीस आपका ऑप्शन ये सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन बात करेंगे उनचास नंबर का। तो आमतौर पर ट्विस्ट ड्रिल का लिप एलरेंस एंगल कितना होता है? तो एक सौ अठारह होता है। ये साधारण होता है, एक तरफ उनसठ डिग्री होता है और एक तरफ उनसठ डिग्री होता है। तो नौ दूना अठारह, पाँच दूना दस, ग्यारह हो जाएगा, एक सौ अठारह आपका हो जाएगा, ठीक है, ये ध्यान देखना, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं कि कह रहा है पचास नंबर का छिद्र का व्यास है पैंतालीस plus zero point two five, zero point zero two five और नीचे कुछ नहीं है यहाँ पर, एवं पैंतालीस यहाँ भी वही चीज़ यहाँ पे प्लस माइनस दोनों पे दिया हुआ है, ठीक है। तो बाहरी व्यास का बुश हाउसिंग के बीच अधिकतम व्यक्तिकरण क्या हो जाएगा? तो अधिकतम व्यक्तिकरण क्या हो जाएगा? तो अधिकतम व्यक्तिकरण आपका बयालीस है, तो बयालीस ऑप्शन नंबर डी बयालीस माइक्रोन हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम बात कर लेते हैं। टॉलरेंस का कुछ वीडियो मैंने बताया है, तो वहाँ पे जाके आप इसको देख सकते हैं, समझ सकते हैं। The reason of the resulting over size hole of the drilling edge, over sized hole के बारे में पूछ रहा है, तो यहाँ पर हो जाएगा lip और not the equal length. आपका जब लिप अगर रहेगा तो थोड़ा सा अगर तो क्या है इक्वल लेंथ, मतलब वो बड़ा साइज़ का आकार, ओवर साइज़ का आकार बना देगा, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। आगे हम बात कर लेते हैं, यहाँ कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी किताब श्री कपिल द्वारा देव देव द्वारा लिखी गई है? तो श्री कपिल देव द्वारा cricket my style, cricket my style option number B यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि brass get decolored in air due to brass get decolored, यहाँ पर डिक्लोरेड की बात कराई in air due to presence of, कह रहा है कि हाइड्रोजन सल्फाइड आपका हो जाएगा, यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। आगे हम बात कर लेते हैं कि नाइट्राइडिंग प्रक्रिया में कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? तो अमोनिया का गैस का प्रयोग किया जाता है, एन एच फोर है आपका, अमोनिया गैस का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इसको, ओके। अगला क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं, यहाँ पर मृदु इस्पात में, मृदु इस्पात में 20 एम एम छिद्र वेधन के लिए तुर्क क्षमता अधिकतम आरपीएम है, तो कितना आरपीएम होना चाहिए? तो ऑप्शन हो जाएगा मृदु 20 है तो वहाँ पे आ, मीटर प्रति मिनट दिया है, तो C S cutting speed is equal to pi D N upon one thousand.
Pi D N, pi D N, pi D N upon one thousand से आप यहाँ पर फार्मूला रख के कर सकते हैं। सी एस is equal to या भी is equal to रख के कर सकते हैं, तो वो आंसर आ जाएगा सात सौ आर पी एम आ जाएगा, ठीक है। आगे हम बात कर लेते हैं अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है यहाँ पर, which of the following is any antonym of H E A R T E F E L T. यहाँ पर इसका एंटोनी ढूंढना है तो आपका इंसेंसियर आपका हो जाएगा, इंसीनेशर आपका हो जाएगा, ठीक है, कोई बात नहीं। यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी भी दे सकते हैं, आपका लिविंग अनहेल्थली आपका ह्यूमर्स, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं, अगला क्वेश्चन है आपका कि बी आई एस मानक के अनुसार जोड़े मिलाने के लिए भी ब्लॉक का विवरण देना है। तो यहाँ पर जोड़े मिलाने के लिए भी ब्लॉक का विवरण दिया गया है, आप देख सकते हैं वी भी ब्लॉक का I S twenty nine उनचास, यहाँ पर पचास इंटू वन फिफ्टी और यहाँ पर ए वन वन और पी, ये आपका क्या है जोड़े मिलाने के लिए भी ब्लॉक का विवरण है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन की हम बात कर रहे थे, क्या कह रहा है अगला क्वेश्चन अंठावन नंबर का, अंठावन नंबर का क्वेश्चन कह रहा है कि सतह की सपाटता की वर्गता का पता लगाने के लिए निम्न में से कौन सा उपकरण प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर सपाटता ट्राई स्क्वायर हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है। आगे हम बात कर लेते हैं, कह रहा है यहाँ पर अठारह चार एक हाई स्पीड स्टील उपकरण का अवयवों की संख्या सही क्रम क्या होना चाहिए। तो एकदम बिल्कुल सही है, टंगस्टन क्रोमियम वैनेडियम हो जाएगा, अठारह चार एक हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा, अठारह चार एक हो जाता है, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं, क्या कह रहा है हमारा अगला क्वेश्चन। यहाँ पे भी इंग्लिश डीआरडीओ में ज़्यादा कुछ इंग्लिश दिया गया है, तो ये ध्यान देना। Which of the following given में mechanical advantage of inclined plate plane की बात कर रहा है, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर हो जाएगा वेज वेज हो जाएगा, ठीक है। आगे बात करेंगे, आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपका निम्न में से कौन सा बेलनाकार ग्राइंडिंग ग्राइंडिंग का प्रकार है। यहाँ पर बेलनाकार ग्राइंडिंग के प्रकार पूछ रहा है, तो ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी, बाएं व्यास वाला ग्राइंडिंग, निम्न जन ग्राइंडिंग आपका केंद्र विहीन ग्राइंडिंग, उपरोक्त सभी, ये सभी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं, निम्न प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से संबंधित युग्म अक्षर का चयन करना है। तो यहाँ पर युग्म अक्षर का चयन करना, इसे आप बिल्कुल अच्छी तरह से कर सकते हो, ठीक है। पहला का मिला के दूसरा से, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, आर ए एक्स हो जाएगा, ओ एक्स यू हो जाएगा, ठीक है, R A X O X U हो जाएगा। चलिए अगला बात कर लेते हैं, रीजनिंग का क्वेश्चन है, काफ़ी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इंग्लिश के क्वेश्चन में थोड़ा सा दिक्कत है। यहाँ पर फ्रिक्शन वेल्डिंग की बात किया जा रहा है, metal joint in friction welding which types of metals join in friction welding की बात कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर डिसेमिलर आपका मेटल हो जाएगा। यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ लेते हैं, तिरसठ नंबर चौंसठ नंबर की बात कर रहा है, कौन सी कौन सी गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है। यहाँ पर कह रहा है कौन सी गैस ग्रीन हाउस गैस नहीं है, तो हाइड्रोजन गैस जो होता है यहाँ पर ग्रीन हाउस गैस नहीं है, ठीक है, ये ध्यान देना है। चलिए आगे बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, स्नेहक में ग्रीस ग्रीस को जीरो से लेकर सिक्स तक की संख्या दी गई है, जीरो संख्या वाले ग्रीस दर्शाता है, तो यहाँ पर मृदुलता ग्रीस कहलाएगा। क्या कहलाएगा? मृदुलता ग्रीस कहलाएगा। पैंसठ छियासठ नंबर का क्वेश्चन कौन सा है, तो कौन सी सहिष्णुता श्रेणी में अपघर्षक ग्राइंडिंग प्रक्रिया में तव्यवयता से की जा सकती है, तो ये ऑप्शन नंबर भी हो जाएगा I T six हो जाएगा। कितना हो जाएगा? I T six हो जाएगा। सड़सठ नंबर का क्वेश्चन कह रहा है कि ए वन आकार के ड्राइंग कागज़ का आयाम क्या होता है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा पाँच सौ चौरानवे मिलीमीटर स्टार या आठ सौ इकतालीस मिलीमीटर हो जाएगा, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं, यहाँ पर अड़सठ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, ड्रिल ड्रिल जिग का कौन सा भाग सबसे कठोर होता है, तो यहाँ पर ड्रिल जिग का कौन सा भाग सबसे कठोर होता है, तो उस बूस जो होता है सबसे कठोर होता है। ड्रिल जिग का सबसे कठोर भाग बूस होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ पर है कि उसी तरह से फार्मूला मीटर प्रति एम एम का 250 मिलीमीटर व्यास वाली शान चक्र अट्ठाईस सौ आरपीएम पर चलती है, तो पृष्ठीय गति मीटर प्रति मिनट में क्या होगा? पृष्ठीय गति चक्कर प्रति न्यूटन न्यूटन चक्करों की संख्या पूछा जा रहा है कि पृष्ठीय गति पूछ रहा है, तो यहाँ पर वही फार्मूला लगा लेंगे कि मीटर प्रति मिनट लगाया है, तो यहाँ पर cutting speed is equal to pi pi D N pi D N pi D pi D N upon one thousand, ये रख के फार्मूला आप निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बाईस सौ इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं, सेवेंटी नंबर क्या कह रहा है कि फिनिशर, यहाँ पे कह रहा है कि फिनिश्ड बोर की व्यास की जांच करने के लिए किस गेज का उपयोग करेंगे। फिनिश्ड है तो प्लग गेज का, बोर का व्यास है तो प्लग गेज हो जाएगा। रिंग, रिंग क्या करता है, बाहरी स्लीप गेज क्या करता है, जॉनसन गेज के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और स्नैप गेज क्या होता है, स्नैप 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 गेज जो होता है आपका कैलिपर गेज के नाम से भी जाना जाता है कुछ, ठीक है, कुछ सी टाइप में ये होते हैं स्नैप गेज। चलिए आगे बात कर लेते हैं। अगला क्या हमारा कह रहा है कि यहाँ पे फिर से इंग्लिश दिया हुआ है, लैपिंग नहीं, इंग्लिश नहीं दिया है। Which process improve the quality of fit between the mating matching, matching बोलेंगे या मैटिंग भी बोल सकते हैं, कंपोनेंट्स कह रहे हैं मतलब जो रहेगा तो वो लैपिंग के द्वारा ही किया जा सकता है। किसके द्वारा? लैपिंग के द्वारा ही किया जा सकता है। अगला हम बात कर लेते हैं, अगला हो जाएगा तरंग गति। यदि तरंग की गति 380 मीटर पर सेकेंड है तो इसकी आवृत्ति उन्नीस हज़ार हर्ट्ज है, तो तरंग दैर्ध्य की लंबाई क्या हो जाएगी, तो ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा यहाँ पर जीरो पॉइंट टू हो जाएगा, ठीक है, ये ऑप्शन सही है। आगे बात कर लेते हैं, अगला है आपका तिहत्तर नंबर का क्वेश्चन, कह रहा है कि रिंग रिंग स्पैनर में बनाए गए क्रकचनों की संख्या समानता कितनी होती है? तो बारह होती है, क्योंकि वो छः तीन तीन के डिवाइडेड होते हैं और चार के क्रम में पाए जाते हैं। और देखें तो दोनों फलक में छः छः होता है, तो इसलिए छः दूना बारह आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, चौहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, आईएसओ सुरक्षा कोड के अनुसार विषैला खतरा टॉक्सिन हैजार्ड के लिए त्रिभुज में प्रयुक्त रंग होगा तो कौन सा होगा? तो पीला रंग हो जाएगा, ठीक है, पीला रंग हो जाएगा। आगे बात कर लेते हैं, पचहत्तर नंबर क्या कह रहा है कि डायमेंशंस पचपन दशमलव पाँच plus minus zero point zero three five is an examples of, उसका एग्जाम्पल बाईलेटरल का हो जाएगा। यूनिलेटरल एक होता है, एक बाईलेटरल होता है, तो एक साइड में यहाँ दे दिया हुआ है तो वही हम कह रहे हैं कि बाईलेटरल हो जाएगा, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा है कि इलेक्ट्रोप्लेटिंग विलेपन का फलक है, तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग का विलेपन का फलक होता है तो ऑप्शन बी हो जाएगा आर्क को अस्थायी करना, ये फलक हो जाता है। आगे बात करेंगे सतहत्तर नंबर कह रहा है कि which of the following is an is an antonym of है, यहाँ पर M I L I T A R Y military की बात कर रहा है यहाँ पर, तो सिविल हो जाएगा। मिलिट्री जो होता है वो सिविल के अंतर्गत में आता है, एक एंटोनी बनाना है, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं, यह टेक्निकल क्वेश्चन नहीं था। लाइफ ऑफ पी किताब किसने लिखी थी, तो ये भी आपका करंट अफेयर्स है, यान मार्टेल्स ने लिखा था। आगे बात कर लेते हैं, सबसे बड़ी संख्या जिससे तीन सौ अंठानवे, चार सौ छत्तीस एवं पाँच सौ चौवन बयालीस को विभाजित करने के लिए क्रमशः सात, ग्यारह तथा पंद्रह शेष हों, तो ये भी ऑप्शन आप लगा सकते हैं। मैथ का क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सत्रह आपका सही हो जाएगा, कितना से, से, सेवनटीन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं, अगला क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है यहाँ पर, बहुत सी वस्तुएं जैसे कार को पुर्जे, बाथ टैब, रसोई गैस, स्टोन इत्यादि पर क्रोमियम प्लेट प्लेटिंग क्यों की जाती है कि यहाँ पर संरक्षण को रोकने के लिए क्रोमियम प्लेट की जाती है। तो चलिए आई होप समझ में आया होगा आपको। और जैसे इसमें मैथ का क्वेश्चन मैंने नहीं कराया है, रीजनिंग का क्वेश्चन नहीं कराया है, बट वो कॉमन चीज़ है, ये तो सभी को आता होगा। और यहाँ पर कुछ करंट अफेयर्स थे उसको भी मैंने नहीं कराया, कुछ इंग्लिश के क्वेश्चन है, कम्प्लीटली मैं टेक्निकल कराता हूँ और इसमें टेक्निकल आप लोगों को बताया हूँ, ठीक है। तो चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं, नमस्कार दोस्तों।